Hello everyone, today we are going to discuss about in this video microscopy. Microscope क्या होते हैं, Microscopy किसे कहते हैं, इसके टाइप्स कौन कौन से हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ग्रीक वर्ड में microscope का मतलब होता है माइक्रॉन। माइक्रॉन मीन्स स्मॉल, छोटा, स्कोप मीन्स टू लुक, देखना। दोस्तों, Microscopy को समझने से पहले आइए हम समझते हैं कि microscope का यूज हम क्यों करते हैं। Okay, what is microscope? Microscope क्या है? Microscope जो है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसका यूज हम लेबोरेटरी में स्मॉल ऑब्जेक्ट को विजुअलाइज करने के लिए करते हैं। ओके, स्मॉल ऑब्जेक्ट मतलब वे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसे हम आँख से नहीं देख सकते हैं, उसे केवल microscope के थ्रू ही देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, हमारे चारों तरफ मतलब सराउंडिंग इन्वायरमेंट में ढेर सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसे हम अपनी आँखों से नहीं देख पाते हैं। सच एज हमारे आसपास बहुत सारे बैक्टीरिया, वायरस, पैरासाइट्स होते हैं जिसे हम अपनी नॉर्मल आँख से नहीं देख पाते हैं। तो वे सभी माइक्रोब्स को, यानी कि जिसको हम अपनी नॉर्मल आँख से नहीं देख सकते हैं, उसे विजुअलाइज करने के लिए हम microscope का यूज करते हैं। जैसे सेल डिवीजन, डीएनए रिप्लिकेशन कैसे होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म कैसे ह्यूमन सेल्स को इन्फेक्ट करते हैं, ये सब विजुअलाइज करने के लिए हम microscope का यूज करते हैं। ओके दोस्तों, आप सब microscope लैब में यूज किए होंगे। जब हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म को विजुअलाइज करना होता है तो हम एक स्लाइड लेते हैं, स्लाइड के ऊपर माइक्रो ऑर्गेनिज्म रखते हैं। जिस भी माइक्रोब्स को देखना हो, जैसे वायरस, बैक्टीरिया, फंगस या कुछ और देखना हो तो उसको स्लाइड पर रख कर माइक्रो फिर अपनी आँखों से microscope में देखते हैं तो हमें बड़ी सी इमेज दिखती है। तब हमें पता चलता है कि कौन सी बैक्टीरिया है, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया या ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया किस शेप में है। ओके, अब आइए जानते हैं Microscopy किसे कहते हैं। वे साइंस जहाँ पर हम microscope का यूज करते हैं उसे Microscopy कहा जाता है। ओके, आइए अब microscope के हिस्ट्री के बारे में जानते हैं। फिफ्टी हंड्रेड नाइन्टी में हेंस जॉनसन और इनके बेटे जो कैरियस जॉनसन ने फर्स्ट microscope डिस्कवर किया था, compound microscope था। ओके, उसके बाद सिक्सटी हंड्रेड नाइन में गैलीलियो गैलीली ने compound microscope की डिस्कवरी की थी। फिर उसके बाद उसके बाद रॉबर्ट हुक ने microscope की डिस्कवरी की थी और मतलब compound microscope को इम्प्रूव किया था।
मेनी ग्रेट पीपुल के डिस्कवरी के बाद एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक ने microscope की डिस्कवरी की। इन्हें फादर ऑफ Microscopy कहा गया। ओके, इन्होंने simple microscope की डिस्कवरी की थी जिनमें एक लेंस लगे थे, जिनमें एक लेंस का यूज किया था इन्होंने। ओके, अब आइए जानते हैं कितने टाइप्स के Microscopy कितने टाइप्स के होती हैं। एक हो गया ऑप्टिकल Microscopy या लाइट Microscopy. जो ऑप्टिकल Microscopy होती है इसको लाइट Microscopy भी कहते हैं। Second electron microscopy, third scanning probe microscopy. अब आइए जानते हैं लाइट Microscopy किसे कहते हैं। लाइट Microscopy के टाइप्स आइए देखते हैं। इसमें ब्राइट फील्ड microscope हो गया, dark field microscope, phase contrast microscope, fourth जो है Fluorescence microscope. ओके, अब आइए जानते हैं Electron microscopy क्या होता है। Electron microscopy, इसमें जो है हम इलेक्ट्रॉन का यूज करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म को विजुअलाइज करने के लिए। ओके, ये कितने टाइप्स के होते हैं? ये टू टाइप्स के होते हैं, transmission electron microscope, scanning electron microscope. Okay, third जो है Scanning probe microscope. इसमें प्रोब का यूज किया जाता है, इसकी हेल्प से हम स्कैन करके माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देख सकते हैं। ओके, ये जो है इसके टाइप में Atomic force microscope हो गया। ओके दोस्तों, Microscopy के तीन मेन ऑब्जेक्ट होते हैं। First magnification, second resolution, third जो है Contrast. इन तीनों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। ओके, और microscope के दो मेन कंपोनेंट होते हैं, लेंस और लाइट। ओके, लाइट से हम विजुअलाइज करते हैं, लाइट से हम देखते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को, और लेंस से magnification शब्द जुड़ा होता है, मतलब लेंस का magnification power कितना होता है। अब आइए जानते हैं कि magnification मीन्स क्या होता है। मैग्नि-, what is magnification? Magnification power मतलब होता है कि कितना बड़ी इमेज वो हमें दिखा सकता है। मान लो अगर कोई लेंस की magnification power ट्वेंटी एक्स है तो इसका मतलब है कि इसके रियल इमेज की बीस गुना बड़ी इमेज दिखा सकता है। ओके, और कोई लेंस की magnification power फोर्टी एक्स है तो इसका मतलब है कि इसकी रियल इमेज की चालीस गुना बड़ी इमेज दिखा सकता है। मतलब magnification ऐसा प्रोसेस है जो हमें स्मॉल ऑब्जेक्ट को लार्ज करके दिखा सकता है। ओके, रिजोल्यूशन क्या होता है? Resolving power किसे कहते हैं? अगर कोई ऑब्जेक्ट का दो स्मॉल पॉइंट आपस में इतना क्लोज है कि वे हमें बिना microscope के देखने पर एक ही नज़र आ रहे हैं, लेकिन जब microscope में देखेंगे, microscope में देखने पर एकदम क्लियरली अलग-अलग दिख रहे हैं, इसे Resolving power कहते हैं। ओके, Contrast किसे कहते हैं? इसमें दो चीज़ों के बीच Contrast करके विजुलाइज होता है। ओके, मतलब, मतलब एक लाइट होगी और दूसरी डार्क होगी, इन दोनों के बीच में विजुलाइज होता है। ओके दोस्तों, मान लो ब्राइट फील्ड microscope में अगर हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म को विजुलाइज करना हो तो उसके लिए हम स्टेनिंग करते हैं, और स्टेनिंग जो है टॉक्सिक होता है उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, तो वे किल कर सकती है। जो स्टेनिंग है, स्टेनिंग करने के बाद माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल कर सकती है। ओके, इसीलिए हमें ट्रांसप-, अगर हमें ट्रांसपेरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म को विजुलाइज करना है तो बिना स्टेनिंग करके विजुलाइज करते हैं, तो वहाँ पर हम अलग microscope का यूज़ करते हैं जिसे फेस Contrast microscope कहते हैं। ओके, और आइए जानते हैं कि किसी microscope में एक लेंस लगा हो तो उसे simple microscope कहते हैं, और अगर किसी microscope में दो या दो से अधिक लेंस लगा हो तो उसे compound microscope यानी कंपाउंड लेंस कहते हैं। ओके, simple microscope क्या होते हैं? simple microscope में एक लेंस लगा होता है, इसकी magnification power लो होती है। इसको हम केवल नेचुरल लाइट के सोर्स से ऑब्जेक्ट को विजुअलाइज करते हैं, सैंपल को देखते हैं, मतलब केवल सनलाइट के थ्रू ही सैंपल को विजुअलाइज करते हैं। ओके, और कंपाउंड लेंस में दो या दो से ज़्यादा लेंस लगे होते हैं, इसमें आर्टिफिशियल लाइट का यूज करके सैंपल को विजुअलाइज करते हैं। इसकी magnification power बहुत हाई होती है। compound microscope में तीन तरह के लेंस होते हैं, condenser lens, objective lens, third जो है ऑकुलर लेंस या आई पीस लेंस कहते हैं। ओके, कंडेंसर लेंस का मतलब क्या होता है? कंडेंसर लेंस मतलब लाइट को कंडेंस करता है, इसीलिए इसे हम कंडेंसर लेंस कहते हैं। ऑब्जेक्टिव लेंस मतलब जिस ऑब्जेक्ट को हम देखना चाहते हैं उस ऑब्जेक्ट के पास जो लेंस लगा रहता है वो विजुअलाइजेशन में हेल्प करता है, उस लेंस को ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हैं। ओके, ऑकुलर या आई पीस लेंस किसे कहते हैं? जो हमारे आँख के पास रहता है, जिसे हम microscope में देखते हैं। ओके दोस्तों, अपकमिंग वीडियो में हम Microscopy के टाइप्स के बारे में डिटेली, डिटेल में पढ़ेंगे। ओके, और microscope के पार्ट के बारे में भी डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.